प्रिय विद्यार्थियों, ये इस समय आप देख रहे हैं Student Portal YouTube Channel और इस पर हम देखेंगे आज कक्षा सातवीं का गणित अध्याय बारह बीजी व्यंजक की प्रश्नावली बारह दशमलव एक का पांचवा सवाल और छठा सवाल। पांचवा सवाल है, निम्नलिखित व्यंजकों को एक पदी, द्विपद और त्रिपद के रूप में वर्गीकृत कीजिए। तो देखो, पहला है चार वाई ऋण सात जेड, तो इसमें दो पद हैं तो इसको लिखेंगे हम द्विपदी या द्विपद। दूसरा है वाई वर्ग, इसमें एक ही पद है तो ये इसको लिखेंगे एक पदी। तीसरा सवाल है एक्स धन वाई ऋण एक्स वाई, तो इसमें तीन पद हैं तो इसको लिखेंगे त्रिपद। चौथा है सौ, इसमें एक ही पद है तो इसको लिखा एक पदी। पांचवा है ए बी ऋण ए ऋण बी, इसमें तीन पद हैं तो ये त्रिपद है। छठा है पांच ऋण तीन टी, इसमें दो पद है तो ये लिखा है इसको द्विपद। सातवां है चार पी वर्ग क्यू ऋण चार पी क्यू वर्ग, तो एक पद और एक पद दो पद है तो ये है द्विपद। आठवां है सात एम एन, ये एक ही पद है तो एक पदी। नौवां है जेड वर्ग ऋण तीन जेड धन आठ, इसमें तीन पद है तो ये त्रिपद हो गया। दसवां है ए वर्ग धन बी वर्ग, दो पद है इसमें तो ये हो गया द्विपदी। ग्यारहवां है जेड वर्ग धन जेड, जिसमें दो पद हैं, ये हो गया द्विपद। बारहवां है एक धन एक्स धन एक्स वर्ग, ये तीन पद हो गए इसमें तो ये हो गया त्रिपद। अब छठा सवाल है, बताइए कि दिए हुए पदों के युग्म समान पदों के हैं या असमान पदों के। तो देखो यहाँ पर ये दोनों संख्यात्मक राशियां हैं तो ये समान पद हो गए। अपनों को इसमें यह देखना है कि जो चर राशि है जैसे एक्स वाई जेड इस प्रकार से या पी क्यू जो भी दिया है एम एन, इसमें दोनों पदों में समान हो उनकी घात। यहाँ पर है ऋण सात एक्स दूसरे सवाल में और पांच बटे दो एक्स, ये दो अलग अलग भाग है। तो इसमें एक्स का गुणांक एक है, इसमें एक्स का गुणांक एक है, तो इनके अलावा एक्स के अलावा और कुछ नहीं है इनमें, तो ये हो गए समान पद। अब इसमें यदि माने हम कि इसमें एक्स है पर दोनों में उनकी घात क्या है, शून्य है, और किसी भी संख्या की घात शून्य हो तो उसका मान एक होता है और एक का उसी संख्या में गुणा करेंगे तो वही संख्या आएगी। तो यहाँ पर ये दोनों पदों में एक्स की घात या कोई चर की घात क्या है, शून्य है, तो घात समान है तो समान पद। यहाँ दोनों में घात एक है तो समान पद। अब यहाँ पर देखो ये है तीसरा सवाल, ऋण उनतीस एक्स और ऋण उनतीस वाई, यहाँ पर एक्स है और यहाँ पर वाई है, ये पद समान नहीं है, इसको लिखा हमने असमान पद।
चौथे में है चौदह एक्स वाई और बयालीस वाई एक्स। तो देखो एक्स की घात यहाँ पर एक है, मतलब घात कुछ नहीं लिखा, मतलब एक है। यहाँ पर भी एक्स की घात एक है, यहाँ पर वाई की घात एक है तो यहाँ पर भी वाई की घात एक है। इसका मतलब इसमें एक्स वाई है, इसमें एक्स वाई है और दोनों की घात समान है, तो ये हो गया समान पद। छठा सवाल है चार एम वर्ग पी और चार एम पी वर्ग, एम एम पी पी, ठीक है, चर राशियां तो वही है। एम की घात यहाँ पर दो है पर यहाँ एम की घात एक है, तो अगर एक भी ऐसा कॉम्बिनेशन होता है कि घातें समान न हो तो वो हो गया असमान पद। हालांकि दूसरे में ऐसा हो रहा है कि पी की घात है कि इसमें पी की घात दो है, पर यहाँ अगर घात समान भी हो जाए तो भी कोई मतलब नहीं। एक भी अगर ऐसा होता है चर राशि के लिए कि जिनकी घातें समान न हो तो वो होंगे असमान पद। छठा है बारह एक्स जेड बारह एक्स वर्ग जेड वर्ग। तो देखो एक्स की घात यहाँ पर एक है और यहाँ पर कितनी है, दो है, ये हो गया असमान पद। इसका मतलब क्या हुआ, हमने एक्स का देखा केवल, तो यहाँ जेड वर्ग नहीं, यहाँ जेड वर्ग होता तो भी असमान पद होता है, पर यहाँ पर क्या है, जेड की घात एक है और जेड की घात दो है, तो केवल एक ही अगर ऐसा संयोग बनता है तो पद हम बता सकते हैं कि वह समान है कि असमान है। घात समान है तो समान पद, घात असमान है तो असमान पद। तो ये देखा हमने कक्षा सातवीं का गणित अध्याय बारह बीजी व्यंजक की प्रश्नावली बारह दशमलव एक का पांचवा और छठा सवाल। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।